Hello everyone, welcome to my YouTube channel Study Time Study. This is Dipti Yadav. Friends, today is the fourth day of this best 500 MCQ series. ये series SSC, banking, railway NTPC, UPSI, UP police, UP Lekhpal व यूपी ट्रिपल एससी के थ्रू कंडक्ट होने वाले सारे एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी हेल्पफुल है। Hopefully you guys will like very much this series. चलिए तो फिर आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। This is your first question. जनगणना 2011 के अनुसार किस संघ शासित प्रदेश का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? अब देखिए यहाँ पे आ, कौन से कौन से ऑप्शन है। ऑप्शन ए है दिल्ली, ऑप्शन बी है Chandigarh, option C Lakshadweep, option option four है डी अंडमान निकोबार। अब देखिए यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है जिस यूनियन टेरिटरी का वो है दिल्ली। इसका कितना है? ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। ओके, हम्म और सबसे कम देखा जाए, अगर यूनियन टेरिटरी की बात कर रही हूँ, सबसे कम देखा जाए तो वो होगा अंडमान निकोबार का। ठीक है, इसका कितना है? 46 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। ओके, और अगर स्टेट्स की बात की जाए तो स्टेट्स में सबसे ज़्यादा है बिहार का, बिहार का है ग्यारह हज़ार छः व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और स्टेट्स में सबसे कम है अरुणाचल प्रदेश का, कितना है? सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, राइट। और एक चीज़ और बता दूं मैं आपको, भारत की जनसंख्या पूरे विश्व की जनसंख्या का कितना है? Seventeen point five percent. Okay, और जो भारत का एरिया है वो पूरे विश्व के एरिया का कितना है? टू पॉइंट फोर परसेंट, है ना। और जो अफ्रीका महाद्वीप है उसमें टोटल फिफ्टी फोर देश हैं, वहाँ का जो एरिया है वो पूरे विश्व के एरिया का है ट्वेंटी वन परसेंट। ओके, कितना? ट्वेंटी वन परसेंट, है ना। और वहाँ पे जनसंख्या कितनी निवास करती है? वहाँ पे जनसंख्या निवास करती है सेवनटीन पॉइंट सेवन परसेंट। तो आप देख सकते हैं कि कंपैरेटिवली उसके अफ्रीका के भारत में कितना ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है, क्योंकि भारत में है, भारत में जनसंख्या घनत्व है वो है थ्री एटी टू व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ऑल ओवर भारत की बात कर रही हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट है जनसंख्या घनत्व मापने की इकाई क्या है। देखिए जो जनसंख्या घनत्व है वो ऐसे मापा जाता है कि जिस जगह का हम लोग एरिया निकालते हैं वहाँ पे जितने लोग रहते हैं, जितने व्यक्ति रहते हैं, ठीक है, और उसी में वहाँ का जो एरिया होता है उसका भाग दे देते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा? व्यक्ति प्रति kilometre, option B is the right answer. Okay, चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट है, भारत की आबादी अब इन देशों की संयुक्त आबादी से अधिक है। मतलब कहने का सेंस ये है कि ये जितने भी देश दिए हुए हैं इन सब की मिला के और भारत की अकेली कितनी आबादी, तब भी भारत की ही अधिक है। ओके, चलिए, अमेरिका, इंडोनेशिया, ब्राज़ील, पाकिस्तान और बांग्लादेश। ऑप्शन बी है नेपाल, श्रीलंका, नाइजीरिया। ऑप्शन सी है France, Tunisia, Mongolia. Option D कोई नहीं। देखिए यहाँ पे है option A is the right answer. America, Indonesia, Brazil और पाकिस्तान, इन सब की पॉपुलेशन मिला के फिर भी भारत की पॉपुलेशन इनसे ज़्यादा है। ओके, चलिए मैं इनके बारे में बता देती हूँ। जो अमेरिका है, अमेरिका की कैपिटल है वो वॉशिंगटन डीसी है और इसका जो करेंसी है वो डॉलर है, ठीक है। इंडोनेशिया, इंडोनेशिया की कैपिटल अभी तक जकार्ता थी बट अब कालीमंथन हो गई है और इसकी जो करेंसी है वो है रुपया। ओके, ब्राज़ील, ब्राज़ील की कैपिटल है ब्राज़ीलिया और यहाँ की करेंसी है ब्राज़ीलियन रियाल, है ना। और पाकिस्तान, पाकिस्तान की जो कैपिटल है वो है इस्लामाबाद और यहाँ की करेंसी है रुपया, है ना। और बांग्लादेश, बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका और यहाँ का जो करेंसी है वो है टका। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? 11 जून, 11 जुलाई, 8 नवंबर या 10 दिसंबर। देखिए 10 दिसंबर को तो आपको पता होगा काफ़ी इंपॉर्टेंट डे मनाया जाता है, विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल भी नहीं है ऑप्शन में, ठीक है, ये तो नहीं हो सकता। तो और 8 नवंबर को भी नहीं है, 11 जून को भी नहीं, ये है 11 जुलाई को। ओके, 11 जुलाई को मनाया जाता है ये। और इसे संयुक्त 1989 में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम है उसी की गवर्निंग, गवर्निंग काउंसिल द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले थे, वो कहाँ से निकले हैं? तो ये निकले हैं ऑप्शन बी दमदमा से। ये दमदमा कहाँ है? ये यूपी के प्रतापगढ़ जिले में स्थित है। यूपी के प्रतापगढ़ जिला है ना, वहीं पे है दमदमा। और ये दमदमा के पाषाणिक पुरास्थल से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। जो दमदमा का है वो मध्य पाषाणिक पुरास्थल है, वहीं से प्राप्त हुए हैं मानव कंकाल। ओके, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है विंध्य क्षेत्र के किस किस शिलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? तो यहाँ पे होगा ऑप्शन डी लेख हरिया, लेख हरिया से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं। ओके, नेक्स्ट, देखिए जहाँ पे ज़रूरत होती है एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की, उस क्वेश्चन में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं देती चलती हूँ। ओके, जहाँ ज़रूरत नहीं होती वहाँ नहीं देती हूँ, ठीक है। जहाँ से मुझे पता है कि यहाँ से रिलेवेंट क्वेश्चन बन सकता है तो वहाँ से मैं बता देती हूँ, ठीक है। चलिए, सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, मनवंतर और वंशानुचरित संकेतक हैं। ये किसके संकेतक हैं? वेदों के या पुराणों के या उपनिषदों के या सूत्रों के? तो ये है यहाँ पे ऑप्शन बी यानी कि पुराणों की, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। देखिए यहाँ पे क्या है कि पहले जो हमारा पूरा भारत था वो सोलह महाजनपद में डिवाइड था। ओके, तो ये यहाँ पे ये उसी के चार महाजनपद दिए हुए हैं, यहाँ उसकी कैपिटल है। ओके, तो देखिए जो पांचाल है, पांचाल की कैपिटल हुआ करती थी अहिछत्र। ओके, वत्स, वत्स की हुआ करती थी कौशाम्बी, है ना। और चेदी, चेदी की थी चेदी या चेतीस की थी शुक्तिमती, है ना। और अश्मक, अश्मक की थी पोतनी या पोतना या पोटली। ओके, इसका मतलब क्या हो जाएगा, ए का हो जाएगा थर्ड और बी का हो जाएगा फोर्थ। अब देखिए कहाँ पे ए का थर्ड, बी का फोर्थ है, ये बी और सी दो ऑप्शन है। चलिए सी डी का देखते हैं। देखिए अश्मक की डी की क्या हो जाएगी, डी का फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है, और सी का सेकंड हो जाएगा। तो ये कहाँ पे है, ये मिल रहा है ऑप्शन बी में। ओके, तो option B is the right answer. Okay, next, next है अंतिम मौर्य सम्राट कौन था। देखिए अंतिम मौर्य सम्राट, अब यहाँ पे ऑप्शन है अशोक, बृहद्रथ, संप्रति या इनमें से कोई नहीं। देखिए जो मौर्य सम्राट था, ये मौर्य साम्राज्य था, ये सबसे पहले इसकी स्थापना किसने की थी, ये चंद्रगुप्त मौर्य ने इसकी स्थापना की थी। ये मगध का सबसे महान वंश कहा जाता है मौर्य वंश, ठीक है। और अब उसके बाद अशोक की बात करें तो जो चंद्रगुप्त मौर्य थे उनका बेटा था बिंदुसार और बिंदुसार का बेटा था अशोक, ठीक है। अशोक के बाद तो इसके और भी पुत्र हुए हैं, ठीक है, लेकिन पुत्र हुए हैं फिर पौत्र हुए हैं, तो ये तो नहीं था अंतिम अशोक, लेकिन हाँ अशोक एक महान राजा था इसका मौर्य वंश का। और इसी के अभिलेख हैं वो भारत के सबसे पुराने अभिलेख हैं जिन्हें अठारह सौ सैंतीस में जेम्स प्रिंसेप ने पहली बार पढ़ा था। ओके, और अब यहाँ पे option B is the right answer, Brihadratha. Brihadratha होगा, ये मौर्य वंश का अंतिम राजा था। इसी का एक सेनापति था पुष्यमित्र शुंग, इसी ने बृहद्रथ की हत्या करके न्यू डायनेस्टी का एस्टेब्लिशमेंट किया था जिसका नाम था शुंग वंश, शुंग डायनेस्टी, ठीक है, जो सबसे पहला भारत का ब्राह्मण वंश था। ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, option B is the right answer. और जो ये संप्रति था ये अशोक का ही पुत्र था, जो संप्रति था ये अशोक का अंधा पुत्र था, ठीक है। तो option B is the right answer. Okay, next, next है भारत की धार्मिक प्रथाओं के संदर्भ में स्थानकवासी स्थानकवादी संप्रदाय का महत्व किससे है। देखिए बौद्ध मत या जैन मत या वैष्णव मत या शैव मत, तो देखिए यहाँ पे है जैन मत से, किससे, जैन मत से। Option B is the right answer. जो स्थानकवासी है वो भारत के श्वेतांबर जैन थे, उनका आधुनिक उप संप्रदाय है, ठीक है। ये इसलिए अलग है because ये मूर्ति पूजा और मंदिर पूजा को नहीं मानते थे। ओके, तो option B is the right answer. Okay, next, नेक्स्ट है, शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण किसके ब्राह्मण ग्रंथ हैं? या ऋग्वेद या फिर सामवेद या यजुर्वेद या अथर्ववेद। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यजुर्वेद। ये यजुर्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ हैं, राइट। नेक्स्ट, नेक्स्ट है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अब देखिए यहाँ पे ये पहाड़ियाँ दी हुई हैं, चलिए इनको देखिए करते हैं। गरजात की पहाड़ियाँ, गरजात की पहाड़ियाँ हैं वो उड़ीसा में है, सही है, ठीक है। मांडव पहाड़ियाँ ये महाराष्ट्र में नहीं है, ये हमारा है जो सुमेलित नहीं है। नल्लामलाई की पहाड़ियाँ आंध्र प्रदेश में है, सेवेरोई की पहाड़ियाँ तमिलनाडु में, बिल्कुल सही है। जो मांडव पहाड़ियाँ हैं ये गुजरात में है, महाराष्ट्र में नहीं है। ओके, कहाँ है? गुजरात में। ओके, तो इसका, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option B. Okay, next, next है ट्वेंटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा पूर्व से पश्चिम की ओर पर्वत शिखरों का सही क्रम है? यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा पर्वत शिखर है जो सबसे पूर्व में है, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद। अब देखिए यहाँ पे कौन सा कौन सा है, एवरेस्ट है, कंचनजंगा है, अन्नपूर्णा, धौलागिरी, ये चार पर्वत दिए हुए हैं यहाँ पे। चलिए देखिए मैं इनको आपको मैप में समझा देती हूँ। देखिए ये है हमारा इंडिया का मैप। अब देखिए यहाँ पे जो आ, सबसे पहले सिक्किम, सिक्किम में पड़ती है कंचनजंगा, ठीक है, जो भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। इसकी ऊंचाई कितनी है? इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार पाँच सौ छियासी, कितनी? आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर। ये भारत की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है, ठीक है। और उसके बाद फिर यहाँ पे ये पूरा पड़ता है नेपाल, ठीक है। और नेपाल में यहाँ पे यहाँ पे है आ, वो माउंट एवरेस्ट, जिसको सागर माथा कहते हैं नेपाल में, ठीक है। तो यहाँ पे माउंट एवरेस्ट पड़ती है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर। ओके, फिर उसके बाद इसके माउंट एवरेस्ट के बाद पड़ती है यहाँ पे, माउंट एवरेस्ट के बाद पड़ती है यहाँ पे मकालू पर्वत पड़ता है, फिर यहाँ पे लोथसे पर्वत पड़ता है, फिर उसके बाद पड़ता है यहाँ पे अन्नपूर्णा, कौन सा? अन्नपूर्णा, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पे पड़ती है धौलागिरी, यानी कि सबसे पश्चिम में है धौलागिरी, मतलब according to this question. Okay, तो यहाँ पे कौन सी हो जाएगी? धौलागिरी। ओके, तो ये आपको अरेंजमेंट समझ में आया होगा, आया होगा थोड़ा सा। अब देखिए, अब यहाँ पे हम लोग चलते हैं ऑप्शन में। देखिए वैसे सबसे ऊंची चोटी अगर देखा जाए तो माउंट एवरेस्ट है, और सेकंड नंबर पे है केटू गाडविन, ठीक है। केटू गाडविन जो कहाँ पड़ती है? जो यहाँ पड़ती है, यहाँ पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में पड़ती है। तो सब कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है कि जो केटू गाडविन है वो भी पाकिस्तान भारत की ही चोटी है, फिर सिक्किम के जी कंचनजंगा को क्यों सबसे ऊंची कहा जाता है? क्योंकि इसकी केटू गाडविन की ऊंचाई है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर। वो इसलिए है क्योंकि जो केटू गार्डविन है वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में पड़ती है, इसीलिए उसको हम लोग भारत में काउंट नहीं करते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए हम लोग चलिए ऑप्शन पे चलते हैं। सबसे पहले पूर्व में कौन सी थी? कंचनजंगा, जो कहाँ पड़ती है? आ, सिक्किम में, ठीक है। फिर उसके बाद कौन सी बताई थी मैंने? एवरेस्ट। एवरेस्ट के बाद फिर बताया था मैंने मैकालू पर्वत, फिर मैंने बताया था लोत्से पर्वत, और फिर उसके बाद बताया था अन्नपूर्णा। तो अन्नपूर्णा, उसके बाद धौलागिरी, यानी कि सबसे लास्ट में धौलागिरी। तो option B is the right answer. Clear? चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट है, भारत के दक्कन के पठार पर बेसाल्ट निर्मित लावा शैलों का निर्माण हुआ है। मतलब कब हुआ है ये? क्रिटेशियस युग में या प्लीस्टोसीन युग में या कार्बोनिफेरस युग में या मायोसीन युग में? देखिए ये हुआ है यहाँ पे option A is the right answer, Cretaceous युग में, ठीक है। देखिए क्रिटेशियस युग के दौरान ज्वालामुखी उद्गार होने से दक्कन ट्रेप का निर्माण हुआ है, है ना। और इसी समय दक्कन के पठार पर बेसाल्ट निर्मित का ला, जो लावा है उसका भी निर्माण हुआ है, ठीक है। और ये सारा का सारा इंसिडेंट है 146 मिलियन वर्ष पूर्व हुआ है, है ना। और अगर कार्बोनिफेरस युग की बात की जाए तो इस युग में दामोदर नदी, सोन नदी, महानदी, गोदावरी नदी के बेसिन में कोयले का निर्माण हुआ है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट है 27, निम्नलिखित में से किस बंदरगाह को अरब सागर की रानी कहा जाता है? देखिए तो यहाँ पे है option C is the right answer, Kochi बंदरगाह। कोच्चि बंदरगाह ये कहाँ है? अरब सागर में है। और इसको, इस बंदरगाह ये कहाँ पड़ता है? केरल में पड़ता है, ठीक है। और इसी को हम क्या, क्या कहते हैं? अरब सागर की रानी कहते हैं। ओके, अगर बात की जाए फर्स्ट ऑप्शन की, विजाग बंदरगाह की, तो ये विजाग बंदरगाह है, ये कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है। और अब ये रिसेंटली तीन चार दिन पहले काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आया था क्योंकि यहाँ पर तीन एल जी पॉलीमर प्लांट में स्टायरीन गैस के लीक होने से आग लगी थी। ओके, ये देखिए अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ से करंट अफेयर का क्वेश्चन बन सकता है कि कौन सी गैस लीक होने से विजाग बंदरगाह या फिर आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम में आग लगी थी, तो वो थी स्टायरीन गैस। और प्लांट कौन सा था? एलजी पॉलीमर प्लांट था। ओके, और ये जो पारादीप बंदरगाह ये कहाँ? ये उड़ीसा में पड़ता है, ठीक है। और ये सबसे ज़्यादा लौह अयस्क का निर्यात करता है, ठीक है। भारत में सबसे ज़्यादा लौह अयस्क का निर्माण निर्यात इसी पारादीप बंदरगाह से होता है। ओके, अब बात आई इसकी मुंबई बंदरगाह की। ये मुंबई, मुंबई बंदरगाह है, ये भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है और इसे एग्रीकल्चर, इंडियन एग्रीकल्चर मार्केट का प्रवेश द्वार कहा जाता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर पल्याण शिखर यानी सैंडल पीक स्थित है। कहाँ पे स्थित है? देखिए ये स्थित है बृहत निकोबार में या मध्य निको मध्य मध्य अंडमान में या लघु अंडमान में या उत्तरी अंडमान में। देखिए ये तो यहाँ पे option D is the right answer, उत्तरी अंडमान में है। और ये जो सैंडल पीक है ये 732 मीटर ऊंची है और यह उत्तरी अंडमान द्वीप पर दिगलीपुर के निकट स्थित है। ओके, किसके? दिगलीपुर के निकट। ओके, चलिए नेक्स्ट।
नेक्स्ट है, भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप कौन सा है? माजुली द्वीप या फिर अंडमान या फिर लक्षद्वीप या फिर सालसेट। देखिए जो सालसेट द्वीप है इसी के ऊपर बसी बसा हुआ है मुंबई शहर, ठीक है। तो मुंबई शहर की वजह से ये सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश है, सॉरी मैं कह रही हूँ देश, द्वीप है सालसेट द्वीप, ओके। और क्या कहते हैं, जो ये माजुली द्वीप है ये सबसे बड़ा नदी द्वीप है। ये कहाँ पे है? ये असम में है, ब्रह्मपुत्र नदी के बीच में बसा हुआ है ये, ठीक है। तो और इसे 2016 में एशिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप घोषित किया गया था, राइट। अब बात करते हैं अंडमान निकोबार की। तो अंडमान निकोबार ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है और ये इसके सबसे नज़दीक देश कौन सा पड़ता है? म्यांमार पड़ता है, ओके। और इसकी जो कैपिटल है वो पोर्ट ब्लेयर है। और जो लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप है ये अरब सागर में स्थित है और ये कोरल द्वीपों से निर्मित है, ठीक है। और इसमें टोटल थर्टी सिक्स आइलैंड हैं, इनमें टेन महाद्वीप, जो टेन द्वीप हैं उन पर मानव रहता है, ओके। और इसकी कैपिटल है कवारत्ती। क्लियर। नेक्स्ट नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? देखिए ये है एनिमोमीटर, एनिमोमीटर से वायु की चाल मेजर की जाती है। अमीटर, अमीटर से विद्युत धारा मेजर किया जाता है। टैक्योमीटर, टैक्योमीटर से दाबांतर बिल्कुल नहीं मेजर किया जाता है। पायरोमीटर से उच्च ताप मेजर किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी है जो यहाँ पे मैच नहीं है, ओके। टैक्योमीटर है, ये क्या है? जो टैक्योमीटर है like as survey equipment use किया जाता है, ठीक है। इससे horizontal distances, longitudinal elevations and direction के मेजरमेंट में यूज किया जाता है, ओके। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है, ताम्र संदूषण से बचाने के लिए पीतल के बर्तनों पर सामान्यतः किस धातु की परत चढ़ाई जाती है? तो किसकी? रांगे की या जस्ते की या एल्यूमिनियम की या शीशे की? देखिए ये चढ़ाई जाती है रांगे की, यानी कि टिन की, ठीक है। इसको, इसका सिंबल क्या होता है? टी एन। और इसका जो परमाणु क्रमांक होता है, एटॉमिक नंबर, वो होता है फिफ्टी, ओके। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा रसायन फल पकायन, पकाने में सहायता करता है? इथेफॉन या एट्रोजिन या आइसोप्रोटरॉन या फिर लेशियान। देखिए यहाँ पे करता है इथेफॉन, ठीक है। ये क्या करता है? फल पकाने में सहायता करता है, ठीक है। इसका केमिकल फार्मूला होता है सी टू एच सिक्स और C L O three P, okay. इसका होता है ये केमिकल फार्मूला और इसका I U P S C name होता है two chloro ethylo phosphonic acid, okay. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option A is the right answer. Next, नेक्स्ट है, मानव के मस्तिष्क में स्मरण क्षमता कहाँ होती है, यानी कि मेमोरी पावर कहाँ होती है। देखिए अगर बात करें मेड्यूला ऑब्लोंगेटा की, तो जो ये मेड्यूला ऑब्लोंगेटा होता है ये हमारे शरीर की जितनी भी इनवॉलेंटरी जो एक्टिविटीज़ होती हैं, यानी कि अनैच्छिक क्रियाएं, उनको कंट्रोल करता है ये, जैसे कि खांसना, छींकना, पलक झपकना, या या हमारा दिल जो काम करता है, या हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम जो काम करता है, उसको ये कंट्रोल करता है कौन, मेड्यूला ऑब्लोंगेटा, ठीक है। और यहाँ पे ऑप्शन बी जो सेरिब्रम है ये है, ये जो हमारी स्मरण पावर को कंट्रोल करता है ये, ठीक है। सेरिब्रम मस्तिष्क का सबसे बड़ा पार्ट होता है, ठीक है। और ये वॉलंटरी एक्टिविटीज होती हैं, यानी कि जो ऐच्छिक क्रियाएं होती हैं। देखिए जो मेड्यूला ऑब्लोंगेटा होता है ये क्या होती हैं, ये अनैच्छिक क्रियाओं को कंट्रोल करता है, और सेरिब्रम होता है ये ऐच्छिक क्रियाओं को कंट्रोल करता है, यानी कि वॉलंटरी एक्टिविटीज को, ठीक है। और इससे मेमोरी पावर को और मेमोरी पावर को भी कंट्रोल करता है। तो यहाँ के क्या हो जाएगा, option B is the right answer, okay. और बात की जाए अगर ये तो ब्रेन ब्रेन कैविटी यानी कि ब्रेन की जो गुहा होती है उसके बारे में बात की गई है। और यह है सेरिबेलम, ये बेलन नहीं है, यहाँ बेलम है, ठीक है। जो सेरिबेलम होता है वो क्या होता है कि अगर हम जब हम सीधे खड़े होते हैं तो हम इसी की मदद से हम लोग सीधे खड़े हो पाते हैं, क्योंकि हम लोग हमारे सीधे खड़े होने में हमारे पोस्चर को मेंटेन करता है कौन, सेरिबेलम, ठीक है। इसीलिए जब जब आप शराब पी लेते हो तो आपके पैर लड़खड़ाते हैं, because alcohol सीधा सेरिबेले सेरिबेलम को ही अफेक्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, option B is the right answer, okay. ये जितने भी फैक्ट है आप लोगों को पता होने चाहिए, इसीलिए मैं साथ साथ में बताती जाती हूँ, ओके। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट है, विश्व निवेश रिपोर्ट एक वार्षिक प्रकाशन है जो निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? विश्व बैंक या अंतर्राष्ट्रीय कोष या फिर एशियाई विकास बैंक। ये एशियाई विकास बैंक है, ठीक है। और ये अंकटाड, देखिए तो ये किया जाता है अंकटाड के द्वारा। ये अंकटाड यहाँ ने यहाँ पे इन्होंने U N C T A D को लिख दिया है यहाँ पे अंकटाड। ये मैंने आपको शायद फर्स्ट लेक्चर में ही बताया था इसके बारे में कि इसकी फुल फॉर्म होती है United Nations Conference on Trade and Development, ठीक है। और इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था थर्टीन दिसंबर 1964 को, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा में। जेनेवा कहाँ है? स्विट्जरलैंड में, ओके। तो ये मैंने आपको बताया था फर्स्ट लेक्चर में। बाकी और सबके बारे में देखते हैं। जो विश्व बैंक है इसको हम लोग क्या कहते हैं, इंटरनेशनल सॉरी सॉरी ये तो विश्व बैंक है। जो विश्व बैंक है इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय मुख्यालय है वॉशिंगटन डीसी में, ठीक है। और एस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका 1944 में, ठीक है। और इसकी जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं वो हैं डेविड मॉलपस, ठीक है। और अब नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसको कहते हैं आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ठीक है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है वॉशिंगटन डीसी में। और इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था सत्ताईस दिसंबर 1945 को, ठीक है, 27 दिसंबर 1945 को। फिर है एशियाई विकास बैंक, ठीक है। और जो इसके जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है, इसके जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं वो है क्रिस्टेलिना जॉर्जी जॉर्जिएवा, ठीक है। कैसे लिखते हैं? क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा, जियोर्जिएवा, ओके, ऐसे लिखते हैं। ये इनकी कौन है? एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, ओके। अब आ, बात करते हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक की, तो ये है, इसका मुख्यालय है फिलीपींस की राजधानी मनीला में, ओके। और इसका जो एस्टेब्लिशमेंट है वो हुआ था 1966 में, और इसके जो प्रेसिडेंट हैं अभी वो हैं मसात्सुगु असाकावा, राइट। चलिए अब सारे की बात देखिए, ये जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है ये मैं बार बार इसलिए रिपीट करती रहती हूँ जिससे कि आपको याद हो जाए, क्योंकि जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है उनका सबका हेड क्वार्टर और उन सबके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हम ज़रूर पता होने चाहिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और हर एक पेपर में एक ना एक ज़रूर पूछा जाता है, ठीक है। इसीलिए मैं आपको बार बार रिपीट कर देती हूँ। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट है, किसी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में किसी वस्तु की कीमत निम्नलिखित में से किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? बाजार में विक्रेताओं पर, बाजार में खरीदारों पर, सरकारी अधिकारियों पर। इसका ऑप्शन डी मुझे लग रहा है यहाँ पे मिस हो गया है, यहाँ पे टाइप नहीं हो पाई है, तो इसका ऑप्शन डी ही इसका आंसर होगा। मतलब इसका आंसर हो जाएगा मांग और आपूर्ति पर, यानी कि किसी भी थिंग की, किसी भी चीज़ की कितनी मांग है और उतनी उसकी कितनी आपूर्ति है, इसके अकॉर्डिंग ही उसका जो कीमत है वो निर्धारित की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा मांग और आपूर्ति पर, ओके। तो यहाँ पे आप लगा लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा समर्थ योजना का उद्देश्य है? स्वयं सहायता समूहों का सुदृढ़ीकरण, या टेक्सटाइल सेक्टर में क्षमता निर्माण, या फिर युवतियों का शारीरिक परीक्षण, या फिर ग्रामीण युवाओं के लिए स्वरोजगार। देखिए यहाँ पे होगा option B is the right answer, textile sector में क्षमता निर्माण, राइट। नेक्स्ट नेक्स्ट है, भारत सरकार पूर्ण गरीबी रेखा को निम्न में से किस आधार पर निर्दिष्ट करती है? घरेलू बचत, या फिर घरेलू उपयोग, या फिर घरेलू निवेश, या फिर घरेलू आय। देखिए जो भारत सरकार है वो पूर्ण गरीबी रेखा को घरेलू उपभोग के आधार पर निर्धारित करती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option B is the right answer. Clear. Next next है, किस पेमेंट बैंक ने अपने ग्राहकों को छोटे लोन देने के लिए खुद को स्मॉल फाइनेंस बैंक में बदलने का निर्णय लिया है? तो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक और एयरटेल पेमेंट बैंक या जियो पेमेंट बैंक या पेटीएम पेमेंट बैंक। देखिए तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा आपका option A, India post payment bank, okay. इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में, और इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था एक एक सितंबर 2018।
को। ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option A is the right answer. Okay, चलिए thank you so much guys. आपको हमारा सेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा, बिकॉज आपके लाइक एंड शेयरिंग से मुझे मोटिवेशन मिलता है। ओके, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा।